Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने जो न्यू Counseling rule लागू किया है, जिसके तहत स्टेट और all india quota के second राउंड की seat ज्वाइन करने के बाद स्टूडेंट फर्दर Counseling के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, यानी उनकी Counseling यहाँ पर ही एंड हो जाएगी। इससे all india quota की Cutoff low जाएगी। ये कितने मार्क्स डाउन जा सकती है, इससे कौन-कौन से स्टूडेंट को फायदा होगा और कैसे फायदा होगा, इस विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब बात करें कि ये रूल लागू नहीं होने से 2021 में स्टूडेंट को कैसे नुकसान हुआ, पहले उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो mop up राउंड में जो मेरिटोरियस स्टूडेंट थे उन्होंने स्टेट में seat ज्वाइन करने के बाद mop up राउंड में भी पार्टिसिपेट किया, चॉइस फिल करने के बाद seat अलॉट करवा ली, जिससे mop up राउंड में लोअर कैंडिडेट को seat नहीं मिली। अब इनमें जिन कैंडिडेट को seat मिली, या तो वो उनको स्टेट ने डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए या फिर उनको पसंद नहीं आई, तो ये seat वैकेंट रहकर stray vacancy round में आ गई। stray vacancy round में दोबारा registration नहीं हुआ, mop up की चॉइसें ही, अ, कंसिडर की गई, उसी के अकॉर्डिंग seat अलॉट हुई और फिर से उन कैंडिडेट को तो seat अलॉट नहीं हुई जिन्होंने mop up में seat ज्वाइन नहीं किया था, लेकिन उन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई जिन्होंने स्टेट में ज्वाइन कर रखा था और ऑल इंडिया के mop up में उनकी चॉइस की seat अलॉट नहीं हुई थी, मगर स्ट्रे में उनकी चॉइस की seat अलॉट हो गई और उस seat पर वो ज्वाइन नहीं कर पाए। कारण यही रहा कि या तो स्टेट ने उनको डॉक्यूमेंट्स नहीं दिए या फिर उनको वो seat पसंद नहीं आई। अंततः फिर से वो seat वैकेंट रह गई। अभी special stray vacancy round conduct करवाया गया, उसमें 50,000 सिक्योरिटी मनी भी डिपॉजिट करवाई गई, फिर से चॉइस ली गई और कुछ स्टेट ज्वाइंड अदर कैंडिडेट ने सिक्योरिटी मनी की परवाह न करते हुए, अ, फिर से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके फिर से पार्टिसिपेट किया और उनको अच्छी seat नहीं मिलने के कारण या तो स्टेट ने डॉक्यूमेंट्स नहीं दिया या अच्छी सीट्स उनको नहीं मिली, इसलिए उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। तो ये MBBS की 2021 में 107 seat वैकेंट रह गई थी। 2021 में इन सीटों का नुकसान हो गया और ये seat आगे, अ, भी वैकेंट चलती रहेंगी 2021 के बैच में। अगर ये seat बॉर्डर लाइन के Students को मिलती तो उनकी लाइफ बन जाती। अब 2022 में इस रूल से क्या फायदा होगा? तो अब इस रूल से फायदा ये होगा कि mop up राउंड में वही स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर पाएँगे जिनको अभी तक किसी भी स्टेट में seat जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है और ऑल इंडिया में भी ज्वाइन नहीं किया है, वही कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर पाएँगे। वो स्टूडेंट पार्टिसिपेट नहीं कर पाएँगे जिन्होंने ऑल इंडिया और स्टेट का second राउंड ज्वाइन कर लिया है, जिससे mop up राउंड के बाद seat वैकेंट रहने की पॉसिबिलिटी नहीं है। उन्हीं स्टूडेंट की seat mop up राउंड में वैकेंट रहेगी जिनको अच्छी seat नहीं मिलने से वो ड्रॉप करना चाहेंगे। ऐसे स्टूडेंट की संख्या नाम मात्र की होती है। तो ये जो stray vacancy round में सीटें जाएँगी वो नाम मात्र की सीटें जाएँगी और वो stray vacancy round की सारी सीटें फिल हो जाएँगी। अब हम बात करेंगे इस रूल से आने से Cutoff कितने मार्क्स डाउन जा सकती है, ये Cutoff है वो कितने डाउन जाएगी। तो all india quota में ये दो से तीन मार्क्स तक डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है। जो बॉर्डर लेवल के स्टूडेंट हैं उनको फायदा होगा, ये रूल उनके लिए एक वरदान साबित होगा। अगर ये रूल 2021 में आता तो ये जो MBBS की सीटें वैकेंट रही थी ये सीटें वैकेंट नहीं रहती। तो इससे काफ़ी फायदा होगा Students के लिए, काफ़ी खुशी की बात है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।